हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ lab assistant 2022 जो वैकेंसी आने वाली है, जिसकी एग्जाम डेट अनाउंस हो चुकी है, 4 जून को आपकी परीक्षा होगी। तो इसका सिलेबस हम डिटेल में समझने वाले हैं कि 2019 और 18 में जो आपकी जो भर्ती परीक्षा हुई थी उसके आधार पर आपका सिलेबस क्या रह सकता है और उसी के आधार पर आपको तैयारी करनी है, क्योंकि अब आपकी एग्जाम डेट फिक्स हो चुकी है, 4 जून को आपकी एग्जाम होगी, तो आपके लिए टारगेट मिल चुका है 4 जून। तो अब आप समय को व्यर्थ ना करें, एक एक दिन आपके लिए बहुत ही कीमती होने वाला है, इसलिए आप जो भी सिलेबस है, जो लास्ट एग्जाम का सिलेबस था, उसी के आधार पर आपको पढ़ाई करनी है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा प्रयोगशाला सहायक भर्ती परीक्षा 2018 का यहाँ पर स्कीम दे रखा है। सबसे पहले एग्जाम पैटर्न समझते हैं, ठीक है। एक ही पेपर होता था, ठीक है, एक ही पेपर होता था, ऑफलाइन पेपर होता है, लगभग 300 अंक का पेपर आता है और 3 घंटे का आपका पेपर होता है, जिसमें दो पार्ट होते हैं। पहले पार्ट की बात करें, इसके अंदर पूरा राजस्थान जीके, कंप्लीट राजस्थान जीके आता है। उस राजस्थान जीके के अंदर जो कंप्लीट आपका राजस्थान जीके है, इस राजस्थान जीके के अंदर राजस्थान का इतिहास, हिस्ट्री हो गया, कला यानी आर्ट, संस्कृति, साहित्य यानी कल्चर, परंपराएं, विरासत, राजस्थान का भूगोल। तो राजस्थान की ज्योग्राफी, राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की कला संस्कृति, ये तीन चार यहाँ पर टॉपिक है। एक यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो है आ, वो नहीं दे रखा आपका, पॉलिटिकल नहीं दे रखा, तो पॉलिटिकल नहीं है इसके अंदर, सिर्फ इतिहास है, भूगोल है, कला संस्कृति है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इसके 100 मार्क्स का पेपर है, मतलब सौ, 100 नंबर का ये आपका यहाँ पर टॉपिक होने वाला है। कंप्लीट जो आपका पार्ट फर्स्ट है 100 नंबर का होगा, लगभग 50 क्वेश्चन इसके आते हैं 100 नंबर के। अब बाकी का जो आपका साइंस का पूरा सिलेबस है, जिसमें आपका बायोलॉजी हो गया, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, ये आपके 200 नंबर का आता है। इसके 100 क्वेश्चन होते हैं 200 नंबर के, ठीक है। सभी क्वेश्चन बहुविकल्पीय होंगे और न्यूनतम आपको कितने मार्क्स लाने होंगे जब आपका जो है रिजल्ट जारी होगा, तो 40% आपको पासिंग मार्क्स चाहिए। 40 से अगर आपके कम पासिंग मार्क्स आते हैं तो फिर आपको बाहर कर दिया जाएगा। अगर आपको पास होना चाहिए, पेपर कितना भी टफ हो, लेकिन मिनिमम आपको 40% मार्क्स तो लाने ही होंगे, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग, बिल्कुल जी हाँ, नेगेटिव मार्किंग आपकी वन बाई थर्ड है, वन बाई थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग है। अब डिटेल में सिलेबस देख लेते हैं। पाठ्यक्रम आपका जो है राजस्थान सामान्य ज्ञान की अगर हम बात करें, राजस्थान इतिहास, कला संस्कृति, साहित्य, परंपराएं, विरासत, जिसमें आपके जितने भी टॉपिक्स हैं वो सभी दे रखे हैं, ठीक है ना। राजस्थान इतिहास के प्रमुख स्रोत क्या हैं, प्राग ऐतिहासिक सभ्यताएं क्या हैं, राजस्थान के प्रमुख राजवंश, उनकी उपलब्धियां और मुगल राजपूत संबंध क्या थे, स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएं, किले, स्मारक, संरचनाएं, राजस्थान के धार्मिक आंदोलन, लोक देवी देवताएं, ठीक है ना, प्रमुख चित्रकलाएं, शैलियाँ, हस्तशिल्प, इसके अलावा राजस्थानी भाषा, साहित्य कृतियाँ, क्षेत्रीय बोली, है ना, जो क्षेत्रीय बोली है वो भी इसमें दे रखा है, मेले, त्योहार, लोक संगीत, लोक नृत्य, वाद्य यंत्र, आभूषण, ये भी यहाँ पर इसमें दे रखे हैं। इसके अलावा राजस्थानी संस्कृति क्या है, परंपरा, विरासत, महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पर्यटक स्थल, राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व, राजस्थान की रियासत, ब्रिटिश संधियां, अठारह सौ सत्तावन का जन आंदोलन जो क्रांति हुई थी अठारह सौ सत्तावन में, उसके बारे में दे रखा है, ठीक है ना। किसान आंदोलन जो है आपके, किसान आंदोलन के बारे में दे रखा है, राजस्थान का एकीकरण यहाँ पर दे रखा है, ठीक है ना, राजस्थान का राजनीतिक जन जागरण विकास ये भी यहाँ पर दे रखा है महिलाओं के संदर्भ में। तो कुल मिला के राजस्थान का इतिहास कंप्लीट है, कला संस्कृति, साहित्य परंपराएं और विरासत, ये आपका जो है पैटर्न रहेगा। तो इसके लिए जो बुक्स है मैंने बताई थी लक्ष्य, वैसे तो बहुत सारी बुक्स आती हैं, देखो भाई जीके की एक प्रॉपर गाइड लो, उसी को दस बार पढ़ो, अलग अलग गाइड लेने की जरूरत नहीं कि हिस्ट्री का अलग ले लिया आपने, आर्ट एंड कल्चर की अलग ले लिए, तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होंगे। आपको एक ही गाइड लेनी है, चाहे वो लक्ष्य की हो, चाहे वो राय की हो, चाहे वो दिशा की हो, चाहे इसके अलावा और भी बहुत सारी गाइड आती हैं, आरबीडी की हो, चेटक की हो, एक ही आपके पास में बुक होनी चाहिए, ठीक है। अब हम नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं भूगोल। ये डिटेल में राजस्थान का भूगोल दे रखा है कि मुख्य भौतिक विभाग क्या क्या है, जलवायु, मृदा, प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीव, ये वन्य जीव वन संरक्षण बहुत इंपॉर्टेंट है, मरुस्थलीकरण हो गया, पशुधन, फसलें, बहुउद्देशीय परियोजनाएं जैसे आईजीएनपी हो गया, सिंचाई परियोजनाएं, जल संरक्षण, परिवहन, खनिज संपदा, ये सब होगा, ठीक है। ये तो हो गया राजस्थान जीके। तो राजस्थान जीके की एक प्रॉपर गाइड ले आओ, कोई भी ले आओ, लक्ष्य, राय, दिशा, कोई सी भी एक गाइड लाओ, रेगुलर पढ़ो, चार महीने तक उसको दस बार पढ़ लो। चार महीने, लगभग चार महीने आपके पास है, जितना भी समय, तीन महीने चार महीने, आप दस बार पढ़ लो उसको। अब बात करते हैं साइंस की। पहली बात तो आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो आपको साइंस की समझ है। अगर कोई आर्ट्स का विद्यार्थी होता, कॉमर्स का होता तो मैं कह सकता था कि आपको साइंस की समझ नहीं है, लेकिन इसमें काफ़ी सारे विद्यार्थी ऐसे होंगे जो जिन्होंने नीट लेवल की प्रिपरेशन कर रखी है, एक बार, दो बार, तीन बार, ऐसे विद्यार्थी फॉर्म लगाते हैं जिनका नीट में नहीं हो रखा, जिनका नर्सिंग में नहीं हो रखा, जिनका जिन्होंने आईआईटी जैम तक पेपर क्लियर कर रखे हैं, ऐसे विद्यार्थी भी इस एग्जाम में फॉर्म लगाने वाले हैं, तो उनका अच्छा लेवल होगा तैयारी का, ठीक है। लेकिन जो सिलेबस है वो एनसीईआरटी है भाई, सिलेबस वही एनसीईआरटी जो अपने इलेवन ट्वेल्थ के चैप्टर होते हैं, इलेवंथ के कंप्लीट और ट्वेल्थ के कंप्लीट, ठीक है ना, आप देख लीजिए वही चैप्टर होंगे। जैसे बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी में आपका शैवाल, कवक, ठीक है ना, लाइकेन, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, तो आपका पूरा प्लांट जो क्लासिफिकेशन है, क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स की बात करें, ठीक है ना, और इसके अलावा जो कंप्लीट आपका शैवाल, कवक, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म कंप्लीट दे रखा है। मॉर्फोलॉजी ऑफ एंजियोस्पर्म दे रखा है इसके अंदर, प्लांट एनाटॉमी दे रखा है जिसमें आपका टिश्यू हो गया, है ना, सेकेंडरी ग्रोथ हो गई, ठीक है ना। इसके अलावा प्लांट प्लांट फिजियोलॉजी भी दे रखा है जिसमें आपका ऑस्मोसिस हो गया, ठीक है ना, परासरण, जल अवशोषण, रसारोहण, वाष्पोत्सर्जन, कुल मिला के पूरा जो इलेवंथ की एनसीईआरटी है उसी के चैप्टर हैं आपके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और इसके अंदर भी देखो पर्यावरण अध्ययन आ गया, पूरा कंप्लीट इकोलॉजी आ गया आपका। इसमें पर्यावरण तंत्र की रचना, प्रकार, ऊर्जा प्रवाह, भू रासायनिक चक्र क्या है, ठीक है ना, पर्यावरण प्रदूषण कौन कौन से होते हैं, तो ये कुल मिला के आपको जो है इन्वायरमेंट स्टडी करनी है। इसके अलावा बायोटेक्नोलॉजी, ये बायोटेक्नोलॉजी वाला जो पोर्शन है बारहवीं क्लास का है, ट्वेल्थ बायो का है ये एनसीईआरटी का बायोटेक्नोलॉजी। कुल मिला के दो या तीन चैप्टर है वो आपको पढ़ने हैं, जिसमें आपका कंप्लीट डीएनए तकनीक, ट्रांजिशन, पादप, जंतु, ये सब आ जाएंगे, ठीक है।
इकोनॉमी प्लांट्स, ये आपको बॉटनिकल नेम आनी चाहिए, एक तो एक पादप का महत्व पता होना चाहिए कि मेडिसिन के रूप में इसका महत्व है या किसी अन्य रूप में। सेल पूरा कंप्लीट आएगा, सेल इलेवंथ क्लास का टॉपिक है, ठीक है। एंड इसका नेक्स्ट हम देखें जेनेटिक्स पूरा दे रखा है, ये, ये आपका जो है जेनेटिक्स वाला भी आपका ट्वेल्थ का है, जंतु वर्गीकरण ये आपका इलेवंथ का है, ठीक है। पूरा आपका आ, मानव का पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, ये सब कुछ आपको दे रखा है पूरा। यहाँ पर एनिमल्स और मानव का पूरा जितने भी सिस्टम है, ह्यूमन सिस्टम यहाँ पर दे रखे हैं, ठीक है ना। परिसंचरण तंत्र हो गया, तंत्रिका तंत्र हो गया, मतलब ह्यूमन के जितने भी सिस्टम्स हैं, ह्यूमन सिस्टम यहाँ पर आपको दे दिए हैं, ठीक है। लास्ट में जो एट नंबर का टॉपिक है जैव विकास। तो कुल मिला के ग्यारहवीं और बारहवीं की जो एनसीईआरटी बायोलॉजी है वो आपको चाटनी है, वो आपको पढ़नी है। इसके एमसीक्यूज के लिए आपके कोई नोट्स हो, आपका कोई भाई हो, कोई दोस्त हो जिसके पास में एनसीईआरटी के नोट्स हो प्रॉपर इलेवन ट्वेल्थ क्लास के, या किसी ने कोचिंग कर रखी हो उसके डीपीपी हो आपके पास में, एमसीक्यूज हो, लास्ट ईयर पेपर्स हो, उससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन पढ़नी आपको लाइन टू लाइन एनसीईआरटी है। भौतिक का भी वही है, अब मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा, मैं आपको बता देता हूं कि इलेवन ट्वेल्थ क्लास का जो फिजिक्स है वो सारे के सारे चैप्टर, चाहे आप देख लीजिए इसमें आपका पहला चैप्टर डायनेमिक वाला, ठीक है ना, इसके अलावा थर्मोडायनेमिक्स वाला, ठीक है ना, ऑसिलेटर वाला, ठीक है ना, वेव्स, है ना, स्तर वैद्युतिकी, विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट, ऑप्टिक्स, एटम, नाभिक, अर्धचालक, सेमीकंडक्टर वाला जो आपका चैप्टर है, ठीक है, पूरा का पूरा। और देख लीजिए इसमें रसायन की बात करें हम, रसायन के अंदर आपके पूरे चैप्टर दे रखे हैं ट्वेल्थ क्लास के, इलेवंथ क्लास के, पाउली अपवर्जन नियम, क्वांटम संख्या, Rutherford model, electron proton neutron, Aufbau सिद्धांत, एसपीडीएफ, कक्षकों की आकृति, हुंड का नियम, आधुनिक आवर्त सारणी। अरे बड़ा ही आसान सिलेबस है, वही इलेवन ट्वेल्थ का आपका सिलेबस हो जाएगा। एस ब्लॉक पी ब्लॉक आपने पढ़े होंगे, रासायनिक साम्य, ठीक है ना। इस विलियन वाला चैप्टर आपका ट्वेल्थ क्लास का चैप्टर है, चैप्टर नंबर सेकंड ही है आपका एनसीईआरटी का, ठीक है। इसके अलावा हाइड्रोकार्बन कंप्लीट ऑर्गेनिक दे रही है इसमें, इसमें आपका ऑर्गेनिक जो नॉमेनक्लेचर है, इसके अलावा जनरल प्रॉपर्टीज ऑर्गेनिक कंपाउंड ये कंप्लीट आपको दे रखा है। इसमें आईयूपीएसी आ गया, इसके अलावा समय होता आइसोमेरिज्म आ गया। तो कुल मिला के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी काफ़ी पोर्शन यहाँ पर दे रखा है। तो ये कंप्लीट मैंने आपको सिलेबस बता दिया lab assistant का। कुल मिला के बात यही है, जो जितना भी समय आपके पास है इलेवन ट्वेल्थ की केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स की बुक ले आइए, ठीक है ना। कोई रेफरेंस बुक हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि समझने में आसानी रहेगी। जितना सिलेबस के आधार पर पढ़ोगे बहुत अच्छा रहेगा। कहीं से नोट्स आपको मिल जाए, अब काफ़ी बच्चे कमेंट करते हैं सर नोट्स प्रोवाइड करवाइए, ठीक है। देखो नोट्स मे, मेरे पास नहीं है, अगर होते तो मैं आपको प्रोवाइड करवा देता, लेकिन अगर मेरे पास कहीं से नोट्स आ जाते हैं, मैं कहीं से परचेज कर लेता हूँ तो आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, निःशुल्क करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की आपकी एग्जाम आने वाली है, आप सभी को पता है, एनटीपीसी सीबीटी टू होने वाला है, ग्रुप डी एग्जाम आपका होने वाला है। तो आपका अगर एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी एग्जाम की कंपटीशन की, तो आप जुड़ सकते हैं Unacademy ऐप से। रोजाना मेरी क्लास होती है, फ्री स्पेशल क्लास भी होती है, प्लस क्लास भी होती है। तो आज सुबह आठ बजे, आज सुबह आठ बजे मेरी शानदार लाइव क्लास है। इस लाइव क्लास के अंदर आप जुड़ सकते हैं Unacademy प्लेटफॉर्म पर। अभी तक अगर आपने Unacademy प्लेटफॉर्म को डाउनलोड नहीं किया तो आप लोग कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करें तो Unacademy लर्निंग ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। करने के बाद रजिस्टर करें, साइन इन करें अपने मोबाइल नंबर से। उसके बाद में कैटेगरी सेलेक्ट करें एसएससी नॉन टेक्निकल, ठीक है। और सेलेक्ट करने के बाद मेरा नाम सर्च करें arvindkundara, मेरी प्रोफाइल वहाँ पर ओपन हो जाएगी। और उसके बाद में आप मुझे वहाँ पर फॉलो कर लें। क्या कर लें, फॉलो कर लें। फॉलो करने के बाद में आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना। मेरी आठ बजे वाली क्लास का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, उस पर क्लिक करना, क्लास ओपन हो जाएगी। आपसे एक कोड मांगेगा, कोड लगा देना GENUINE10, G E N U I N E ten लगा देना। बिल्कुल फ्री क्लास इनरोल हो जाएगी, बहुत फ्री क्लास है, मतलब आप लोग क्लास ले सकते हो, कोई बच्चा क्लास में आ सकता है। शानदार क्वेश्चन करवाता हूँ, पोल जनरेट किए जाते हैं, पोल में आंसर करो, काफ़ी मज़ा आता है, बहुत सारे फीचर्स हैं, बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं। आप लोग भी आइए और पढ़ाई कीजिए अपनी स्टडी जी के, जिसमें मैं आपको हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो Unacademy पर लाइव आज सुबह आठ बजे जुड़ जाइए और कोई भी आपका डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।